हेलो फ्रेंट्स, वगरम टो रेसिपी आनों मैं सौम में सिंग आज हम आप के लिए गेहू के आटे से नमकीन कुकीज यानि जीरा कुकीज बनाने वाले हैं जिसे हम कड़ाई में और साथ में अवन में बेक करेंगे सबसे पहले यहां मैंने एक बड़ी सी कड़ाई ली है एक स्टैन रख रहे हैं और इसी धग कर मीडियम प्लेम पर लगबग 10 मेट गरम करेंगे यानि प्री हीट करेंगे इसी तरह हमने माइक्रोवेग को कन्वेक्शन मोड पर 180 डिगरी पर स्टार्ट कर दिया है आप ओटीजी और अवन को 180 डिगरी पर प्री हीट कर ले तो अब हमें कुकीज के लिए डो बनाना है तो सबसे पहले यहां मैंने सॉल्टेट बटल लिया है यह 110 ग्राम है साथ में इसमें हमें PCV चीनी डालना है तो आज हम white sugar का use नहीं कर रहे है brown sugar का use कर रहे है अगर आपके पास brown sugar नहीं है तो आप normal जो sugar होती है उसे पीस कर इसमें डाल सकते हैं तो तीन बड़े चमबच मैंने brown sugar डाला है इन दोनों चीजों को हमें बहुत ही अच्छे से मिलाना है लगबग 2-3 मिनिट तो आज हम healthy cookies बना रहे है गेहू के आटे से बना रहे है तो इसलिए मैंने आज brown sugar का use किया है आप normal sugar भी इसमें डाल सकते हैं अब इसमें हमें डालना है गेहू का आटा तो यहां मैंने 150 ग्राम इसमें गेहू का आटा डाला है आधा चमश नमक डाल रहे है साथ में एक चमश जीरा डालेंगी और इसके बाद हमें इसका dough बनाना है dough बनाने के लिए हम दूद या पानी का use बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं इसमें जो butter है इससे dough बहुत यहसानी से बन जाएगा अगर आप unsalted butter ले रहे हैं तो नमक का थोड़ा जादा यूज़ करें या घी का यूज़ कर रहे हैं तो नमक का थोड़ा जादा यूज़ करें तो dough बन कर त्यार हो चुका है अब हमें cookies बनाना है cookies आप वैसे किसी भी shape में बना सकते हैं इसे बेल कर बना सकते हैं, cookies cutter का यूज़ करके इसे बना सकते हैं यहां मैंने बहुती simple तरीके से cookies को बनाया है सबसे पहले मैंने एक ball बनाई medium size की उसे हलका सा flat किया यानि चिप्टा किया उसके बाद इस तरह की मैंने इस पे design बनाती है तो सबसे पहले medium size की ball बनाना है अगर आप cookies को थोड़ा बड़ा बना रहे हैं तो baking time थोड़ा ज़ादा हो जाता है तो बस आपको ये चीज़े ध्यान में रखनी है और cookies को बनाना है तो यहां मैंने इस तरह की जाली से इसके उपर design बनाया है आप कोई भी design बना सकते हैं तो यहां एक plate पर मैंने cookies को रख दिया है जिसे हम कड़ाई में रखेंगे और साथ में tray में cookies को रख दिया है जिसे हम oven में रखेंगे तो सबसे पहले हमने कड़ाई में plate को रखा है इसे हमें medium flame पर bake करना है लगबग 20-22 मेट लगेगा 20 मेट बाद आप इस cookies को चेक कर लें अब हम microwave में low rack पर pray रख रहे हैं convection का button प्रेस करेंगे 180 डिग्री पर इसे bake करना है लगबग 15-16 मेट लगेगा आप same time, same temperature OTG और oven में भी रखें तो यहां जो कड़ाई में cookies है यह बहुत ही अच्छे से bake हो गई है इसमें मैंने कोई भी baking powder या soda का यूज नहीं किया है इसलिए इसमें crack नहीं आया है पर यह बहुत ही ज़ला टेस्टी बनी है बटर का टेस्स है, साथ में यह नमकीन cookies है तो सभी लोग खा सकते हैं इस cookies को मैंने कड़ाई में bake किया है और यह जो cookies है, इसे मैंने oven में bake किया है कोई नहीं बता सकता कि कौन सी cookies किस में bake हुई है तो इसे आपको ठंडा करना है एर टाइट डिबे में स्टोर करके रखना है और इस cookies को enjoy करना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको यह recipe कैसी लगी विडियो अच्छा लगा हो तो like और share करें और जो लोग नए है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा एक बाफ फिर से मिलते हैं ऐसी एक नई recipe साथ तब तक लिए thank you and take care आज हम आपके लिए coconate cookies बनाने वाले हैं और साथ में médicase का यूज़ नहीं करेंगे बलकि गेहु के आठे का यूज़ करने वाले हैं इसे हम कढ़ाई में भी बनाएंगे और साथ में oven में भी बनाने वाले हैं तो सबसे पहले हमने कढ़ाई और oven को गरम करना होगा यानि प्रीहीट करना होगा तो यहां मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है इसमें स्टैंड रग देते हैं और इसे धग कर मीडियम फ्लेम पर लगबग 10 मेंट गरम करेंगी इसी तरह हम अवन को भी प्रीहीट कर लेते हैं 180 डिग्री पर अब हमें कोकीज का डो बनाना है जिसके लिए मैंने घी लिया है यहां मैंने 100 ग्राम यानि 100 ग्राम घी लिया है और यह कप में आधा कप है इसके जगह आप बटर या वाइट बटर का भी यूज कर सकते हैं इसमें हम पिसी हुई चीनी डाल रहे हैं यहां मैंने आधा कप पि यहां जो घी है यह बहुत अच्छे से पिट गया है तो आज हम मैदे का यूज नहीं कर रहे हैं बलकि गेहूं के आटे का यूज कर रहे हैं यानि वीट फ्लावर डालेंगे तो इसमें हम 150 ग्राम वीट फ्लावर डाल रहे हैं और यह कप में 1 कप प्लस एक चौथाई कप है इसी के साथ इसमें हम गरी का बुरादर डाल देते हैं क्यूंकि यह कोकोनेट कुकी से तो यह मैंने 50 ग्राम लिया है जिसमें से मैंने लगबग थोड़ा सा कोकोनेट पॉडर से बचा लिया है जिससे आम ओपर से लगाँगे एक चमश मैंने बेकि कोगी लीका टूद़ी लीॉया है तो बिल्कुल तειार है अब हमें कोगीस बनाना है कोगीस बनाने के लिए मैंने यहाँ ठोड़ा सम्ल्क यानि दूद लिया है और जूदा समेमेद जो कोकोनेट यानी गरी का बुरादर बचाय को अ तो सबसे पहले हमें डो की छोटी छोटी बॉल बनानी है बहुत छोटी बॉल नी बनाएंगे मीडियम साइस की बॉल बनाएंगे बहुत हलकी हाथ से दबाते हैं और जैसे आप पेडा बनाते हैं सेम इसे भी उसी तरह बना लेते हैं तो बहुत हलकी हाथ से इसे घुमाते रह और अच्छे से इसे पेड़े का शेप दे दे, तो अब इसके उपर हम दूद लगा देते हैं, और इसके बाद इसके उपर गरी का बुरादा लगाना है, तो ये जिखी, कुकिस बिल्कुल तयार है, इसे हम ट्रे में रखेंगे, और इसी तरह हम सभी कुकिस को तयार कर लेते वैसे आप cookies किसी भी शेप में बना सकते हैं, इसे आप बेल करके भी बना सकते हैं, मैंने बहुत सी cookies की recipe डाली है, तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, और जो लोग नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह cake, cookies और ऐसी भ प्रे में cookies को रख दिया है, और थोड़ी दूरी पर ही रखा है, और इसे हम कढ़ाई में रखेंगे, तो आप किसी भी प्लेट पर हलका सा ओल लगा दे, और अगर नॉन स्टिक है तो उस पर आपको ओल लगाने की जरूवत नहीं है, और इस पर भी आप कुकीज को रख दे है, तो इसमें हम स्टैंड की उपर प्लेट को रख देते हैं, और इसे हमें बेक करना है, लगबग बाई से पच्चिस मेट में ये कुकीज बेक होगी, और मीडियम प्लेम रखें और इसे अच्छे से बेक कर लें, तो यहां जो कढ़ाई में बनी हुई, और यहां जो इस बाई कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, वीडियो को लाइक और शेयर करें, और जो लोग नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, तो सबसे पहले आपको ये कुकीज को ठंडा करना है, और इसके बाद ही स्टोर करके रखना है, इसे आईएगा और कमेंट करना विलकुल नहीं भूलेगा, एक बाद फिर से मिलते हैं ऐसी एक नहीं रेसिपी साथ, तब तक लिए थांक यू एंटे कियर, आज हम बनाने जा रहे हैं टुटी फोटी कुकीज, जिसे हम कराची कुकीज भी कहते हैं, यह बनाना बहुत ही असान ह तो उमीद है कि आपको यह रेसिपी जरूर पसंद आएगी, प्लीज कमेंट करके बताएं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शियर करें, सबसे पहले मैंने बटर ले लिया है, आप चाहें तो घी का यूज कर सकते हैं, यह आदा कप बटर है, और ग्राम में 100 ग्राम आप चाहें तो हाथ से या चम्मच से भी मिला सकते हैं, तो यह बिलकुल क्रीम जैसा हो गया है, अब इसमें मैदा मिला रहे हैं, तीन बड़े चम्मच, कस्टरड पॉडर, एक चम्मच यम डाल रहे हैं, बेकिंग पॉडर, बहुत दोड़ा से नमक डाल रहे हैं, अगर आ अचछे से mix कर लेते हैं, एक बड़ा चम्मच दूद डाल रहे है, इसमें ज्यादा न डाले, केवल एक से दो बड़ा चम्मच दूद डाले और एक डोबना ले, मैंने यहां क्लेंजिंक राप लिया है, इसपर हम डो को रखते हैं और अच्छे से सेट करते हैं, कुकीस को आप किसी भी शेप में बना सकते हैं, जो भी शेप आपको पसंद हो, तो मैंने डो को कुछ इस तरह सेट किया है, इसे हम क्लिंजिंग राप से अच्छे से राप करेंगे, और फ्रिज में रखेंगे, इसे हमें 10 मिट के लिए फ्रिज में रखना है, और उसके बाद इसे निक काटना है, तो मैंने नाइपलिया और कुछ इस तरह हम कुऌकी को निकितार है, और इसे हम ट्रे पर रख लखेंगे, यहां मैंने यहां मैंने कुअ कड़ा बेक कर सकते हैं, रख दा रहे हлан दाइक हैं, माइक्रोवेव को मैंने कन्वेक्शन मोड पर पहले से प्रीहीट कर लिया है 180 डिग्री पर, एक बाद फिर से हम कन्वेक्शन का बटन प्रेस करेंगे, 180 डिग्री पर इसे बेख करेंगे, लगबख 15-18 मिट लगेगा इसे बेख होने में, तो मैंने स्टार्ट कर दिया है, कुकीज बहुत ही अच्छी बनी है तो इन्हें आप ठंडा करके स्टोर करके रखें ये कुकीज बहुत ही अच्छी लगती है खाने में तुम यह दे कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी प्लीज कमेंट करके बताएं वीडियो अच्छा लगा होते लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और वी इसे तरह नई रेसिपी देखने के लिए इन दो लिंक पर क्लिक करें एक बाप फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी साथ तब तक के लिए थैंक यू